हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चानल आज हम बनाने जा रहा हैं बच्चों का पसंदीदा मैगी कि आज हम बच्चों का पसंदीदा कहें तो साइध यह गलत होगा क्योंकि बड़े भी आजकल काफी चाव से मैगी खाने लगे हैं तो चलिए हम उसी अंदाज में बनाते हैं मैगी यहां हमने कडाही चडा लिया है इसमें हमने थोड़ा सा सरसो का तेल डाला है इसमें हम कटा प्याज हरा मेर्च डालेंगे इसे हम हलका सोटे करते हैं इसके बाद हम इसमें कुछ हरी सब्वियां डालेंगे प्याज हमारा हलका भून चुका है अब इसमें हम गाज़त शिमला मेर्च और टमाटर तीनों चीज़ों को हम डालकर इसे कोरा सबोनेंगे पूरा नहीं हमें से पकाना है एक्दम हलका स सोट को जाता है पेस में हम कोडा सा मसाला डॉल अहिसमें हमारा लगवब भून चुका है अब इसमें हम जितना सब्झ हम डाल रहे हैं उसके माशाल के अनुसार हम right, इसमें मसाला ढाली हमेके हम लीदानी में छूक कि हम इसमें में मैगी कभी माशाला है इस विस एक हमें मेड़ी के अगी माशाव अगड़नी न शुछ यह चिछा, हल्दी, तोड़ा सा धनिया और नमाः, हल्का सा गर्म मसाला हमें आलिया दें, इसे हम थोड़ा सा भून लेते हैं, भूनने के बाद अम पानी डालें गोगे, मसाला भून चुका है इसमें पानी डाल देते हैं, मैगी के अनुपाद से थोड़ा सा जादा हम पानी इसमें डालेंगे क्योंकि हमने सब्जी डाला है अब इसमें हम मैगी मसाला डाल देते हैं मैगी हमने यहां चार पीस लिया है तो चार पैकेट हमने उसमें मसाला डाला है बॉयल हो जाता है फिर हम इसमें मैगी डालेंगे सब्जी में हुबाल आ चुका है अब हम मैगी इसमें डाल देते हैं सारे मैगी को हम इसमें डाल देंगे अगर हमें लगे कि पानी कम है थोड़ा सा मूबर से डाल सकते हैं इससे कोई प्रब्लम नहीं होगा कर दो कि पानी इसमें और डालना होगा मैं अभी डाल देती हूँ मैगी फिर आपको दिखाते हैं मैगी हमारा रेडी हो चुका है अब बैस को बंद करते हैं और इसे सर्फ करते हैं मैगी हमारा बिल्कुल रेडी है आए आप लोग भी सर्फ कीजिए और बताइए कि कैसा बना है इसे हमने गार्निस किया है थोड़ा सा चीज से आप चाहें तो इसमें पनीद भी डाल सकते हैं तो मेरे वीडियो कैसा लगा जरूर बताइएगा तो आगे नए वीडियो में मिलते हैं बाबाई